नमस्कार मैं हूँ आपके साथ जागरती मालफिया आए ये नजर डालते हैं शहर की प्रमुगतिवीधियों पर प्रदेश के नम नियुक्त राजवपाल मंगु भाई छगनभाई पटेल सा परिवार आजुजैन पहुंचे वबा महांकाल के दर्शन की है मध्यपिदेश के राजवपाल महामई मांगु भाई छगनभाई पटेल शनिवार को हेलिकॉप्टर से प्रातर दस बच कर 20 मिनिट पर हैलिपेट पर पहुंची राजवपाल के हलिपेट पर संभगायुक से संदीप यादव एडीजी ओगेश देश मुख कलेक्टरा शिस्सी हमवपडि सदिक्षक सत्येंद कुमार शुक्ल ने आगवानी की हैलिपेट पर उच्छिक्षा मंतरी डॉक्र मोहन यादव, सांसद अनिल फिरोजिया, विधायक पारस जेन, पुर विधायक सतीश मालवी, राज जेन भारती, विक्रम श्विध्याले के कुलपती, डॉक्टर अखिलेश पांडे, विवेक जोशी, बाहादुर सीम इकबाल सी गांधी एवं अनिजन प्रतिमीद्यो द्वारा राजिपाल का आत्मिय स्वागत किया गया साथिते अश्वे कड़ां कि धर सब्सके हा है, विए फ्का सिद्वाओ मुझना आ्राविश है, भाज फोरी एवन फांस, प्रांस, तो द्यातना है안 जाते को सकुझायँद जातना है आतना है ये आट बहुत हुदु पांस प्रदिश के नाव नियुक्त राजपाल मंगुबै छगन भाई पटेल से परिवार आशनिवार को जयन पहुंचे यहां उन्होंने सबसे पहले महाकाल मंदिर पहुंच कर भगवान महाकाल का आश्रवाद लिया करिब 10 मिनट पूचन अरशन करने के बाद महामहीम अंबोदिया इस्सीत सिवाधाम आश्रम पहुंचे महामहीम ने महाकाल मंदिर में प्रथम बैरी केट से दर्शन की असल मंदिर समीती ने वी आईपी और आमशधालों के लिए मंदिर के गर्वग्र और नंदिहाद से दर्शन पर रोक लगा रखी है हेली काप्टर से हेली पेट पर पहुंचे महामहीम ने 10 बचकर 25 मिनट से 10 बचकर 45 मिनट तक महाकाले शुर मंदिर में पूचर नर्शन किया कि राजिपाल मंगु भाई पटेल ने सेवाधाम आश्रम पहुंचकर व्रद्यवम दिव्यांग जनों से मुलाकात की और कहा कि सेवाधाम आश्रम आकर मन गदगद हो उठा मतिपतेश के राजिपाल मंगु भाई पटेल अपने प्रतम उज्जेन प्रवाज के दोरान उज्जेन इस्तिद गरम अंबोधिया के सेवाधाम आश्रम पहुंचे राजिपाल पटेल ने सेवाधाम आश्रम में रहने वाले व्रध जनों निशक्त महिलाओं एवं बारिकाओं अनात बच्चों से भेट की और उन्हें सभी से उनके स्वाध शिक्षा एवं मनने जानकारी ली सेवाधाम आश्रम के संचा लक्सुदिर भाई गोयल ने बताया कि आश्रम में करीब 700 लोग रह रहे हैं जिनकी देख बाल उनकी द्वारा की जाती है राजिपाल पटेल ने कहा की सेवाधाम आश्रम के व्यवस्था एवं आश्रम द्वारा निशक्त महिलाओं बच्चों एवं बुजूर को की की जा रही सेवा देख कर उनका मन प्रसंचा से भर गया उनका मन आश्रम आकर गदंगद हो उठा राजपाल ने कहा कि यहां कुछ बच्चे देख नहीं सकते हैं बोल नहीं सकते हैं और सुन नहीं सकते हैं बड़ी संख्या में अन्य दिव्यांग जन भी है अधर खारे क्रम में आगे हैं अधर ऐसा देखकर दिल में एकदम दूख होता है और दूख और एकदम अंदर से दूख होता है कि क्या है ठीक है बगवान ने जो दिया हो उसको बार को करना पड़ेगा बगवान की इच्छा होगी कि तभी वह अच्छा होगा मगर अपनी दूख तो कहां लगती है कि कई बार ऐसा बोलते हैं सब रस्ते में एक्षिडन हुआ बच गया तो बोलते हैं बड़ी लोग किसी को पाने पिलाया होगा इसलिए उन बच गया है उसी तरह काम है मैं फिर से सभी 700 लोग यहां जो है कोरोना की तीसरी लहर को लेकर प्रशाशन में खोफ के चलते शरीचरिया मावस्या पर अच्छानक शनी मंदिर पर दर्शनार्थियों के दर्शन पर प्रतिबन लगा दिया गया उजयन में भले ही कोरोना संक्रमन का प्रभाव कम हो गया है लेकिन प्रशाशन को तीसरी लहर का कौफ सता रहा है यही कारण है कि प्रशाशन ने सनिश्चरी अमावस्या पर भक्तो को शनी भगवान से दूर कर दिया है अचानक लिए गया सनिणे के कारण भक्त परेशान होते हुए नजरा रहे हैं उजयन के त्रिवनी इस्तत अती प्राचिन भगवान शनी के मंदीर में भक्तो को प्रवेश नहीं दिया जा रहा है जिसके कारण मजबूरन शधालू मंदीर के शीखर दर्शन कर ही बैरंग लोट रहे हैं कोरोना की तीसरी लहर के खौफ के कारण जिला प्रशासन ने सनिश्चरी अमावस्या के नहान पर शधालू पर रोक लगाई थी लेकिन अप शनी मंदीर में भी शधालू के प्रवेश प्रशासन ने प्रतिबंद लगा दिया हैं भक्तो को मंदीर में नहीं आने दिया जा रहा हैं उज्यायन के नवग्रह स्तत शनी मंदीर पूरी तरह सन्नाटा पसरा हुआ दिखाय दिया हैं वरना आज की दिन हजारों की संख्या में शनिचरी अमावस्या पर यहां शद्धालों की भीड़ उमरती हैं शनिचरी अमावस्या पर ग्रामिलों शेत्रों से हजारों की संख्या में शद्धालों आते हैं इसलिए ब्रीच के उपर से ही बड़ी संख्या में शद्धालों शन के मंदिर में आज की दिन शधालु यहां आते हैं और खास कर उजेन के सटे ग्रामेड एरियो से हजारों शधालु शथाशनिदेवी मंदिर में पूजन पाठ के लिए और नहान के लिए आते हैं लेकिन कोरोना के संकट काल के बीच और तीसरी लहर का कौफ जिला प्रशासन पर देखा जारा हैं इसलिए सनिचरे अमावस्या पर शुक्रवार की शाम से लेकर सुमवार की सुभा तक शर्धालू के लिए मंदीर में नहान के लिए पुर्ण प्रतिबंद लगा दिया गया हैं पुलिस ने जगा जगा मंदीर के आसपास के इलाकों को बैरिगेटिंग कर रास्ते बंद कर दिये हैं इसलिए कोई भी शद्धालू शनिचरी अमावस्या पर मंदीर में नहीं आ सकेगा कि इस वर या इस सद्धाल अया यह समय भुधिवर राजस्तान से आके प्रहस न हो गहें हम उदर को दर्शन करने यह दिए रहे खहड़े रहे के दर्शन कर रह है तो भी तक लिए इनको रोज से भी प्रसाशन के तरफ सेवा है कुछ नहीं है यह तो पहले आक बार में बता देते दो दिन पहले तो हम नहीं आते अब किराय भी बिगड़ा बिगड़ा सब कुछ बिगड़ा मन भी बिगड़ गया सद्रीवाराच जो प्रफा होता है वह काफी कम होता है और भगवान की रपाप्ती होती है और आज के दिन जो है अभी जो कोरोना काल जो चल रहा है इसके कारण क्या है कि पूरा भीड़भार जो है मतलब सोचल दिस्टेंसिंग बनाना वती अवश्यक है इस कारण से यह देखते हुए इसके मद्यने ज़र शाशन ने यहाँ पर पूरी विवस्था की हुई है कि यहा बिमारी जो है फेलने से रुके बचाओ हो इस बिमारी का इस कारण से यहाँ पर पूरा प्रतिबंद कर रखा है इस्थानी प्रशाशन द्वारा शनी चरिया अमावस्या पर इसनान प्रपतिबंद लगाने के बाउचूद भी कईश्रधालो घांटों पर इसनान करते वे नज़र आए हिंदू कैलेंडर के अनुसार इस बार दो दिनों तक अमावस्या का योग है शुक्रवार एवं शनीवार को आने वाली अमावस्या को शनीचरिया मावस्या कहा जाता है इस दिन हिंदू मानेता अनुसार भगवान शनी की पूजा की जाती है साधी उन्हें काली डाल एवम टेल चड़ाकर सुखसमरदी एवम विभिने समस्याउं से मुक्ति की कामना कीचाती है साधी इसी दिन माज शिपरा में स्ञान का विभिने तरह की बाधाओं से भी मुक्ति मिलती है महीं दान पूर्ने करने का विशेश महत्वी होता है शरीचरी अमावस्या पर शहर के सबसे प्रसीद इस्थान इंदो रोड इस्थित शरीदेव मंदिर पर लाखों की तादाद में श्रधालो इस्थान करने आते हैं साथी माशिप्राग रामखाट पर भी लोगों की फिर उमरती हैं लेकिन इस वर्ष कोर्णा संक्रमन के चलते इस्थान इंदो रोड इस्थित शरीदेव मंदिर पर लाखों की तादाद में श्रधालो इस्थान करने आते हैं साथी माशिप्राग रामखाट पर भी लोगों की फिर उमरती है लेकिन इस वर्ष कोर्णा संक्रमन के चलते स्थाने प्रशाशन द्वारा शहिचरिया मावस्या पर त्रिवेणी रामखाट सहीच सभी खांटों पर नाहान पर प्रतिबंद लगा दिया गया लेकिन प्रतिबंद के बावचूद भी रामखाट को छोड़ दे तो छोटी रपट सिहास दुआर से बड़े पूल तक इसनान करते हुए काफिश अधालू नजर आए वही रामखाट धर्मराज मंदिर से सिधर आश्रम नर्सिय खाट प्रीज तक भी लोग इसनान करते हुए दिखें हालांकि इस दौरा रामखाट देता खाड़ा शेत्र आदिक खाट सुनसान नजर आए हने घाटो पर इसनान करते हुए लोगों को हटाने के लिए महाकाल थाने से प्लिसबल आया महाकाल थाना की टी आई कुश्वा द्वारा लोगों को नहाता हुआ देख घाटो से हटाने की कारवाई की गई तोधा लोगों को समझारिज दी गए कि इस्थान प्र Cashाषन दोड़ा शरीचरिया मावस्या होने के करण खाटो पर नहाने पर पूनता प्रतिबन लगा हुआ है। इस्थानिय लोगों के साथ शहर के बाहर से भी बहुत से शथारों घाटो पर इस्थान के लिए पहुँचें जिन शायद नहीं मानुम था कि इस्थानिय प्रिशाशन द्वारा शनीचरिया मावस्या पर घाटो पर नहाने पर रोख है। चोटी रपट की बात करें तो यहां शहर के बाहर से आए काफी चार पहिया एवं दो पहिया वहां नजर आए। जब इस्थानिय प्रिशाशन द्वारा घाटो पर पूर्णत प्रतिबन था तो उसके बाउजो शहर के बाहर से आने वाले वहां घाटो तक कहसे करेंगे अंब चैक किया अजय का यहां चलो जैले नाहाइब नहाइब फड़ा पर चलिए पर आपके बेग उद्धा ले जो हूंआ अज़े महांकाल मंदिर के बाहर कारवाई करते हुए CSP पलवी शुकला ने सकती से किन्नरों को हटाया है साथ ही दर्शनार्थियों को परिशान ना करने की हिदायत दी है महांकाल मंदिर में दर्शन करने आने आने वाले शधानों को किन्रों दुआरा वे दूप से वसूली करते हुए परिशान किया जाता था पहले भी कई बार निर्गमदुआर के समीप किन्रों और दर्शनार्थियों में वसूली को लेकर विवाद हुए हैं मामले में प्रशासने का अधिकारियों और प्लिस अधिकारियों को भी शिकायत कई बार की जा चुकी थी लेकिंग कोई कारवाई नहीं हुई थी लेकिन आज CSP पलवी शुक्रा ने मामले को संग्यान में लेते हुए महाकाल मंदर के पहाद निर्गमदुआर के समीप से किंद्रों को सकती सही दायत देते हुए हटाया और दर्शनार्थी को परिशान करने की दायत भी दी CSP पलवी शुक्रा ने बताया कि किंद्रों के द्वारा दर्शनार्थी को परिशान करने की शिकायत मिलने पर उनके खिलाफ को ठोड़ कारवाई की चाहेगी उजेन चीले के थाना खा चोद में रहने वाले एक यूवक ने फेस्बूक पर प्रधान मंत्री और केंद्री मंत्री इस्मरती इरानी का आपती जनक पोस्ट अप्लोड कर दिया जिसके बाद ग्रामिन भाजपा नीता ने खाच रूथाना पहुँचकर यूवक के खिलाफ आईटी एक में प्रकरण पंजिबत करवाया है आक्या जागिर में रहने वाले यूवक गौवर धन नागर ने फेस्बूक पर प्रधान मंत्री नरेन मोती और भाजपा नेता केंद्री मंत्री इस्मरती इरानी का आपती जनक फोटो डाल करकी फोटो सहित पोस्ट पोस्ट के बाद ग्रामिड भाजपा के नेता पहुँचे खाचरोत थाने पोस्ट करनवाले योख गौवर धन नागर के खिलाफ आईटी एक के तहट थाने में हुआ मामला दर्ज मोधी मित्रमंडल में सबका साथ सबका विकास संकल्प को पूर्ण कर रही है केंद्र एवम प्रदेश की भाजपा सरकार यह बात उचुशिक्षा मंत्री ने पत्रकारवारता में कही वर्ष 2017 में 123 स्वा सविधान शन्शोदन प्रस्तूत कर पिछड़ावर्ग आयोग को सम्वेथानिक दर्जा दिलवा कर यह इसपस्ट कर दिया की मोधी सरकार में सभी जाती और वर्गों के हीतों और अधिकारों की रक्षाहे दू समान महत्व दिया जाता है एवम निशित रूप से यह मोधी सरकार की नीतियों में भी दिखाए देता है यह बात मद्यपदेश उचिशिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने पत्रकार वारता को सम्बोधित करते वे कही सम मीडिया प्रभारी दिनेश जाटवा के अनुसार शनिवार को मद्यपदेश शाशन के उचिशिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव भाजपा कारलेग लोकशक्ती भवन पर आयचित पत्रकार वारता के माध्यम से मीडिया से रूबरू हुए इस दुरान उनके साथ जिलाध्यक्ष विवेक जोशी, सांसद अनिल फिरोजिया, विधायक पारज जेन, संभागी मीडिया प्रभारी सचिन सकसेना आवम, पिश्रावर्ग मोर्चा के जिलाध्यक्ष गबरभाटी प्रमुकूरूप से मंचासिन रहें बावन पर्शेंट इस देश के आजर वावादी, ओबीसी साथी है, तो जिस बकार से प्रत्यक वर्गों को प्रत्रिनित मिला चाहिए लोगतंत्र की भावना भी उत्ती है, और उसी अधार पर ये जो मन्नी प्रतारमंत्री में निड़ने लिया है, कि पहले उनने ओबीसी आयोग के आने किया, ओबीसी आयोग को समयधनिक दर्जा दिया, और दर्जा देने के बाद ये एक बड़ा स्टेप ठाया है, कि अगर हमको लोगतंत्र पर सबको प्रतिनित लेंगे, तो उसके बल्गूते पर हम सबकी सरकार कहलाएंगे। जिसमें सभी जाती वर्गों को प्रतिनित वप्रदान किया गया, इसी के अंतरगत पिछड़ा वर्ग में 15 राज्यों के 27 मंत्रियों को शामिल किया गया, जिसमें 5 कैबिनेट एवं 22 राज्य मंत्री बने, ये सोजन भारत के इतिहास में प्रतमाउसर है, जबकि किसी सरकार में OBC वर्ग को इतने बड़े अनुपांत में स्थान प्राप्त हुआ है, इसके पूर्व की सरकारों ने ऐसे वर्ग को जो की देश की 52 प्रतिशत आबादी का प्रतिनित करता है, कभी इतनी तरजीह नहीं दी गई, डॉक्टर यादव ने कहा कि पूर्व वर्थी गेर भा यह बड़ा कठीन काम, इसके पूरा मंत्री मंदल ने लिया है, यही कारण है कि आज लगबग उनके जिजदं का पूरा मंत्री मंदल बना है, उसमें सब के लोगों का प्रतिनित दिखाई देता है EUA Congress प्रदेश अध्याक्ष दॉक्रान्त भूर्या का उजजेन आगमन हुआ, इस दोरान EUA Congress जिला अध्याक्ष भरस शंकर जोसी के नैतरत में प्रदेश अध्याक्ष भूर्या का जम कर स्वागत किया इस दोरान प्रदेश अध्यक्ष भूरिया ने बाबा महकाल की दर्चन कर प्रदेश की खुशाली की काम न की प्रदेश अध्यक्ष इस दोरे से युवा कॉंग्रिस की कारी करताओं में उत्साहा का माहूल बना प्रदेश अध्यक्ष के साथ विक की यादव चंद्रभान सी चंदेल बबलू खीची लखी ठाकूर पपु बुरासी शंकर परमार आदी ने बाबा महकाल की दर्चन की साथी पिपली नाका चोराहे परपूर्व प्रधान मंत्री सुरगी राजियु गांधी जी की प्रतिमा पर माले अरपन किया उचन शहर के प्रसीद समास सेवी भगवान दास एरन की डूप्लिकेट फेस्बुक आईडी बना कर आनलाइन पैसे मांगने का मामला सामने आया है शाहर के प्रसीद समास से भी महाकाल इंडियन गेस एजनसी के मालिक भगवान दास एरन की डूपलिकेट फेसबुक आईडी बना कर लोगों से रुपे मांगने का मामला सामने आया है किसी आग्याद वैकती द्वारा भगवानदास एरन की फेस्बुक आइडी की कौपी कर उनके नाम से लोगों से पैसे मांगे जा रहे हैं किसी से तीन हुजार की डिमांड की जा रही है तो किसी से पांच़ हजार की जब इस बात की जानकारी भगवानदास को लगी तो उन्होंने तुरंट अपने इस्ट मित को फेस्बूक आईडी पर मैसेज कर लोगों को सूचना दी उसके बाद साइबर सेल वसंबन थाने पर आवेदन दे कर अक्तबद माश के ओपर कारवाई के लिए आवेदन दिया दीपक जे ने चैनल को जानकारी देते हुए बताया कि उनके पास भगवानदास की फेस्बूक आईडी बना कर किसी ने फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी थी जब उन्होंने उससे फेस्बूक पर बात की तो सामने वाले ने उनसे तिन हजार की मांग की एक मुबाइल नमबर भेजा जिस पर आउनलाइन रुपे भेजने को खा गया जब उन्हें एक वैक्ति पर शक हुआ तो उन्होंने भगवानदास को फोन लगा कर जानकारी दी इस संबन में जब हमने आलोक एरन से बात की तो उन्होंने बताया कि दो दिन से किसी बदमाज द्वारा उनके पिताजी की डुप्लिकेट फेस्बूक आईडी बना कर लोगों को ठगने की कोशिश की जा रही है इसकी शिकायत उनके द्वारा साइबर सेल और ठाने पर कर दी गई है और लोगों से अपिल की गई है कि भगवानदाज के नाम से किसी को भी ऑनलाइन पेमेंट नहीं करें क्योंकि उनके द्वारा किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं मांगा गया है यानि आठ तरिक को आठ जुले को सुबह कुछ इस मित्रों का फोन आया कि मेरे पिताजी श्री बगवानदाज जीरन के नाम को यूज करते वे उनके फोटो को उप्योग में लाते वे फेस्बुक के उपर एक फेक आईडी किसी बदमाश द्वारा बनाई गई है और उसके द्वारा जो अल्ड़ेडी कई वर्षों से फेस्बुक आईडी चल रही है पापा की उनी फ्रेंड के उपर एक फ्रेंड रिक्वेस्ट बेजी गई चुकि फोटो और नाम सेम होने के कारण लोगों ने उसे एकसेप्ट किया जिन लोगों द्वारा एकसेप्ट की गई थी उन्हें फिर फेस्बुक मेसेंजर के माध्यम से एक मेसेज भेजा गया जनरल जैसे हाई हेलो नमस्कार इस तरह से और जिन लोगों ने उसका जाया और किसी से साथ आया किसी से पांच ओजा यह कूण रुप से गलत है उकतब अद्माश द्वारा जो भी डिमांड की जा रही है आप उसे इग्नोर करें किसी भी तरह का ऑनलाइन ट्रांजेक्शन ना करें उसके दवारा जो मोबाइल नमबर उसमें दिया गया है जिस नहीं आज अपुच मितरों को उसी तरह से मैसेज भेजा जिसमें से शुष दीपक जी जेन के पैस घ्रों के पास या रुपे की डिमांड रही दिपक जी जेन द्वारा हमें सुचित किया है तो मीडिया के मध्यम से भी हम आप से अपील कर रहे हैं कि किसे भी तरह का कोई ले बेंक टाइम में मेरे पास भगवान दजी एरन जो की सहर के बहुत प्रतिष्टित वेक्ती हैं आप लायन्स क्लब के पूरों को गवर्नर हैं और महाकाल इंडियन गेस एजेंसी के संचा लखें उनकी आईडी से मुझे मेसेज आया था कि उन्हें तीन हजार रुपे की मुझ से मदद मांगी है यह सारे मेसेजेस जिसमें आई हुए हैं मैंने तुरंत मुझे लगा कि कुछ गड़बढ है मैंने तुरंत अंकल को फोन किया उनसे जानकरी ली उन्होंने मुझे बताया कि कल ग्यारा वजी से उनकी आईडी किसीने हैं कर लिए तो आप समाज के बड़े प्रतिष्ठित वेक्ति हैं निश्चित रूप से शहर में में भूत से लोग जानते हैं तो प्रपया आप लोग भी ध्यान रखें मुझे अभी मैसेज मिला और मैंने अंकल से चर्चा की तो उन्होंने बताया कि इसा उनके साथ हुआ है तो आप सब लोग भी ध्यान रखे प्रतिष्ठित वेक्ति का नाम है तो मुझे लगा कि मुझे आप सबको बताना चाहिए कि अपने भी किसी प्रतिष्ठित के आईडिस अगर इस तरह कोई मेसेज आता है तो प्लीज आप उनसे संपर्क करें उसके बाद ही कुछ निड़ना ले अन्य थाप हम लोग ठगी के सिकार हो सकते हैं इसे लोगों से अतिक्रमन टीम के गेंग प्रभारी मोनु थनवार द्वारा अतिक्रमन हटाया गया सुनिलियादा में जानकारी देते हैं बताया कि छोटे कोपल मंदिर द्वारा यहां कॉर्नर पर प्याव संचारित की जाती है जिसको हटाकर उक्तवैक्ति ने यहां पर अपनी जूते च पर ठीक करने की गुम्टी लगा ली थी और हटाने का बोलने पर हरीजन थाने में रिपोर्ट करवाने की धंकी देता था मेरे दुआरा सीएम हेल्प लाइन में शिकायत दर्श कराई गई उसके पर शात अतिक्रमन हटाया गया है मैं अपनी और से सीएम सहाब को वर्नागर का संचालन किया जाता जोटा गोपल मंदिर द्वारा जिसकी कई जगे सितायत करे गई थी जो व्यक्ति जूता रिपेरिंग करता था वो मुझे अरीजन थाने की धंकी देता था इस प्रकार आज जो है सीएम हेल्प लाइन के महास्जियम थे नगर निगम की टीम होनू थन जो वारिष का पानी और नाली की निकासी भी बादित होती थी इस प्रकार आज एस सीएम हेल्प लाइन के माधियम से यह मंदीर चोटा गोपल मंदीर टावर क्योरा है कि इसने सरानी कारी किया गया है मैं सीएम साथ को हेल्प लाइन कीम को भी धन्याद व्यक्ति करता यहाँ थी शहर की प्रमुगती भी थियां इस अंक में फिलाल इतना ही अगले अंक में फिर मलाकात होगी तब तक के लिए नमस्कार